तो हेलो भाई लोग बहन लोग, तो आप देख रहे हैं आपका मेरा दोनों का चैनल overpowered studies में हूँ आपका होस्ट और दोस्तों आज हम लोग के पास एक why series का एक और क्वेश्चन है, इसे पता नहीं कितना नंबर पे है, ठीक है। तो क्वेश्चन जो है उसको, ये क्वेश्चन पढ़ने से पहले आपको जो चीज़ है वो हम समझा देते हैं, तो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो जस्ट इमेजिन हमारे पास दो आइडेंटिकल बॉल है, ठीक है, जो दो मान लेते हैं जैसे कि दो स्टम्पर बॉल है हमारे पास और कुछ भी सीजन बॉल समझ सकते हो, और दोनों का मास जो है हमारे पास, इस जो हमारा बॉल ए इसको बोलते हैं, इसको बॉल बी बोलते हैं, ठीक है। बॉल ए हो गया हमारा, ये बॉल बी हो गया, ठीक है। बॉल ए का मास जो है वो इक्वल्स टू बॉल बी का मास है, ठीक है। ये दोनों का जो डिफरेंस जो है यहाँ पे वो हाइट का डिफरेंस है कि ये कुछ एच वन हाइट में मान लेते कोई भी आप दस मीटर पांच मीटर समझ सकते हो, ठीक है। और ये हमारा एच टू है। इस केस में क्या है हमारे पास H two greater than H one है, बस ये चीज है यहाँ पे। और जो हमारा जो जी है, जी भैया ग्रेविटी, दोनों के लिए तो ग्रेविटी सेम होगा नाइन पॉइंट एट, तो हमारा जो है g is equal to nine point eight metre per second square है दोनों केसेस में। और हम लोग जानते हैं जी क्या होता है हमारा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ना, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो हम लोग इसको ए से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। force के टर्म पे अब हम लोग घुसने जान रहे हैं तो इसलिए ए के टर्म पे इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब जो हमारा मेन क्वेश्चन आता है कि why does force varies. अब हम लोग इसको इन जनरल हम लोग फील भी करते हैं कि जब आपके जब क्रिकेट वगैरह खेलते हैं तो क्या होता है कि जब ज्यादा हाइट से हमारे हाथ पे बॉल ड्रॉप होता है या फिर हम लोग बॉल कैच करते हैं तो उसमें ज्यादा force फील होता है। वहीं अगर कम हाइट पे ऐसे जनरल ऐसे इतना हाइट से तो कम हम लोग को force फील होता है। तो इन दोनों केसेस में अगर भैया हम लोग इसको फॉर्मूला बेसिस पे लेके जाएं तो F is equals to M A होता है, तो दोनों केसेस में तो आपका m और a का वैल्यू जो है सेम है, तो F तो दोनों केसेस में सेम होना चाहिए। तो हम लोग को ये force जो है, force का फीलिंग डिफरेंट क्यों आता है कि जो ज्यादा हाइट पे वो ज्यादा force एक्सर्ट करता है, जो कम हाइट पे वो कम force एक्सर्ट करता है। जनरल क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है जबकि हमारे पास अगर हम लोग न्यूटन का जो लॉ के मुताबिक जो हम लोग फॉर्मूला डिराइव किए हैं F is equals to M A, उसके मुताबिक चीज तो सेम होना चाहिए दोनों केसेस में। अब इसको थोड़ा और कॉम्प्लिकेट करते हैं, ये तो जनरल में हो गया बात। अब लोग इसको थोड़ा gravitation के टर्म पे समझते हैं। तो force के टर्म पे अभी हम लोगों ने देखा, अब थोड़ा इसको gravitation के टर्म पे समझते हैं। तो हम लोग क्या जानते हैं कि जैसे जैसे हम लोग का हाइट इंक्रीज होता है या फिर बोल लियो तो डिस्टेंस इंक्रीज होता है ना, तो अर्थ के सेंटर से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिस्टेंस आपका बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका force क्या होगा, हम लोग जानते हैं क्या, force of gravity is inversely proportional to distance का स्क्वायर। यहाँ पर डिस्टेंस बढ़ा तो यहाँ force कम होगा, force कम होगा। और वहीं पर अगर हम लोग इसको एक और टर्म पे g के टर्म पे रिप्रेजेंट करने जाए तो हम लोग क्या जानते हैं, g is equals to mass of earth by radius of earth का square into g, capital G, ठीक है। अब यहाँ पे जो है आपका डिस्टेंस बढ़ गया तो यहाँ पे जो आपका radius of earth plus height हो जाता है, ठीक है, ये चीज है। तो अब यहाँ पे एक चीज आप लोग नोटिस कीजिए, आपका जी का वैल्यू यहाँ पे और कम हो जाएगा क्योंकि यहाँ आपका एच टू बड़ा है, और यहाँ पे आपका जी का वैल्यू कम होगा क्योंकि आपका एच वन बड़ा है, एच एच वन छोटा है ना। तो यहाँ पे आपका जी ऐसे बोला जाए तो G one is G one is greater than G two हो जाएगा। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेट करेगा, ये चीज समझ नहीं आया तो भी चलेगा, आपको जो फर्स्ट वाला एग्जाम्पल से बताया वो ठीक है। तो यहाँ पे अब आपका जी टू यहाँ पे छोटा भी हो रहा है, तो यहाँ पे आपका force ज्यादा क्यों अप्लाई होता है, मतलब force क्यों ज्यादा ये एग्जर्ट करता है। ये बॉल जब आपका फ्री फॉल करेगा तो दोनों बॉल फ्री फॉल हो रहा है, ऐसा नहीं कि हम ऊपर से कुछ force अप्लाई करके कर, दोनों बॉल सिंपली फ्री फॉल कर रहा है। तो यहाँ पे अब आप लोग खुद ही सोचिए, अब यहाँ पे आपका जी टू छोटा है तो इस केस में आपका एफ टू छोटा होना चाहिए एफ वन से, एफ टू छोटा होना चाहिए आपका एफ वन से, है ना, सीधा बात हो गया। जैसे कि मान लेते हैं, अब हम कुछ नंबर्स का टर्म पे आपको बताएंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे कि मान लेते हैं जी वन हमारा नाइन पॉइंट एट ले लेते हैं, इसको हम लोग नाइन पॉइंट सेवन ले लेते हैं। अब दोनों का मास जो है मान लेते हैं कुछ हमारा ये है टेन के जी। अब क्योंकि M A is equals to M B है तो इसका भी मास टेन के जी हो जाएगा। अब इसका force हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं यहाँ पे। एफ वन जो आएगा आपका क्या आ जाएगा, ten into nine point eight, तो आपका आएगा ninety eight, ninety eight newton आया। अब उस केस में देखते हैं एच टू वाले केस में, तो यहाँ पे आपका एफ टू आ जाएगा आपके ten into nine point seven, तो आएगा आपका नाइन्टी सेवन न्यूटन। अब यहाँ पे अगर हम लोग न्यूमेरिकल टर्म पे और वो फॉर्मूला अप्लाई करके देखते हैं, हमारा जो सेकंड लॉ से जो हम लोगों ने डिराइव किया है, न्यूटन बाबा ने नहीं बोला था ये चीज, हम वापस बता रहे हैं, न्यूटन बाबा नहीं बोला, वो चीज हम लोगों ने डिराइव किया था असल में, ठीक है। तो ये जो चीज है आपका, अब यहाँ पे देखिए कि एफ टू आपका यहाँ पर लेकिन छोटा आ जा रहा है, तो तो भी हम लोग जब उसको ज्यादा हाइट से कैच करते हैं तो हम लोग को ज्यादा force क्यों फील होता है? अभी भी क्वेश्चन वही है, बस यहाँ पे आपको जो है वहां पे तो हम लोग को लग रहा था सेम है, अब यहाँ पे आपको थोड़ा छोटा करके बता दिए कि आपका जो है एफ टू छोटा है। तो अब ये दिमाग में घंटी बजा, कुछ कुछ आइडिया है आप लोगों के पास कि ऐसा क्यों है? अगर है तो कमेंट में बताइए। तो ऐसा तो रियल आंसर अभी हम आपको देने वाले हैं, उसका आंसर भी आपको न्यूटन का सेकेंड लॉ में ही है। अगर आप लोगों ने सेकेंड लॉ को अच्छे से पढ़ा है, ऐसा नहीं कि बस आप लोगों को याद है कि second law is F is equals to M A, ऐसे अगर आप लोगों को पता है तो आपका जो है Physics ऐसा है।
तो इसका जो आंसर है सेकंड लॉ से कैसे मिलेगा भैया जी, तो बहुत सिंपल आंसर है, ये चीज समझ लो, बहुत सिंपल चीज है। वो चीज समझने के लिए आपको बस सेकंड लॉ को थोड़ा डिटेल में थोड़ा उसमें घुसाते हैं। हम लोग क्या जानते हैं, F is equal to M A तो होता है, बट जो हमारा सेकंड लॉ में जो आपका जनरल स्टेटमेंट दिया गया वो क्या है कि force या फिर the unbalanced force which is exerted by an object और applied by an object is equal to rate of change of momentum. ये जो आपका rate of change of momentum है, यही पूरा चीज है आपका। अब यहाँ पे देखो आप लोग, यहाँ पे हमने जनरली क्या लेते हैं कि पूरा जो हमारा मोशन हो रहा है उसको हम लोग समझ लेके समझते हैं, बट जब आप कैच करते हो ना तो वहां पे इंस्टेंट चेंज ऑफ मोमेंटम होता है। जैसे कि मान लो कि ये जो हमारा ये हुआ एच वन हुआ, तो मान लेते हैं ये कुछ हमारा पांच मीटर हाइट पर है, ठीक है, पांच मीटर हाइट पर है, तो और जो आपका एक्सेलरेशन तो वो आपका नाइन पॉइंट एट या फिर हम लोग टेन अभी मान लेते हैं, टेन से जनरल इजी कैलकुलेशन पड़ जाएगा, है ना, टेन मान के लेते हैं, कोई दिक्कत, टेन भी होता है, g can be ten, g can be nine point eight. तो इसमें हम लोग क्या लेते हैं, जी को टेन मानते हैं। तो हम लोग जानते क्या है, v square is equal to u square plus two g h, ये चीज होता है, होता है कि नहीं। तब यहाँ पे हम लोग क्या कैलकुलेट करना है, you sorry we calculate करना है, यू तो जीरो हो गया ना, फ्री फॉल हो गया। अब यहाँ पे देखियो v square is equal to क्या हुआ, you square यानी यू तो यहाँ पे हम लोग फ्री फॉल हुआ, सिंपली ड्रॉप हुआ, ये फर्स्ट केस के लिए ले रहे हैं, केस वन, या फिर केस ए ले लेते हैं ए के लिए। तब आपका we square क्या आ गया, you square zero बन गया, कहानी खत्म हो गया उसका। Two into nine point eight नहीं लेके हम लोग टेन ले रहे हैं, इंटू एच कितना था हमारे पास फाइव, ठीक है। अब हमारा जो we square आ गया कितना, hundred, v is equal to root under hundred, यानी कि टेन मीटर पर सेकंड आया। यानी कि मान लियो अगर आप नीचे यहाँ पे हाथ रखे एकदम ग्राउंड के ऊपर, अगर आप लोगों का हाथ है तो उसका जो आपके हाथ से टकराने के जस्ट पहले का वेलोसिटी आपका टेन मीटर पर सेकंड है, ठीक है। अब यहाँ पे देखियो आगे में उसका कैलकुलेशन कैसे होगा, ये चीज आप देखना, ये चीज जो है आप लोग थोड़ा गौर करना है, क्योंकि यहीं से आपका जो है आपका जो सही आंसर जो निकलेगा वो यहां से निकलेगा। तो आपका v कितना आ गया, टेन मीटर पर सेकंड। अब यहाँ पे देखो मोमेंटम क्या होता है, M V mass into velocity, और rate of change of momentum यानी कि M V minus M U upon T. अब यहाँ पे देखियो अगर वो ये यहाँ पे आपका बॉल का यहाँ पे वेलोसिटी आपका टेन मीटर पर सेकंड, आपके हाथ में आया, मान लियो एक सेकंड बाद यहाँ पे टेन मीटर पर सेकंड था, आपके हाथ में एक सेकंड बाद आपके हाथ में ड्रॉप किया, ठीक है, तो वो जो एक सेकंड आपका टाइम हो गया, एक सेकंड चेंज कर देते हैं, आपका वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी था दस, जब आपका फाइनल वेलोसिटी हुआ हाथ में टकराने के बाद वो स्टॉप हुआ, ठीक है, आप लोगों ने पकड़ लिया तो स्टॉप हुआ जीरो। अब यहाँ पे हम लोग इसको पुट करते हैं, m का वैल्यू टेन टेन के जी था, दोनों जगह टेन के जी पुट कर देते हैं अब हम लोग, ठीक है। आपका कितना आया hundred minus zero by one, यानी कि हंड्रेड न्यूटन का force लगा। Rate of change of momentum same चीज हम अप्लाई किए यहाँ पे, कुछ अलग हुआ नहीं है, तो आपका हंड्रेड न्यूटन का force अप्लाई हुआ। इस केस में देखते हैं हम लोग थोड़ा सा। अब इस केस में हम लोग हाइट क्या मान लेते हैं, पहले यहाँ पे हम लोग एफ वन लिख देते हैं ना, F one is equal to आया हमारा हंड्रेड न्यूटन। अब यहाँ हम लोग एफ टू देखने वाले हैं कि एफ टू कितना आएगा। तो मान लेते हैं ये कुछ हाइट पे हमारा कितना हाइट ले बताइए आप ही लोग, कुछ मान लेते हैं जैसे कि फिफ्टीन मीटर, दस मीटर था तो कुछ राउंड ऑफ वाला नंबर पंद्रह दूनी तीस ना, तीस दूनी, हाँ आ, कुछ अच्छा खासा नंबर फोर्टी फाइव मीटर्स मान लेते हैं इसको। एच टू जो है हमारा फोर्टी फाइव मीटर्स है, ये एच वन था हमारा ten metres, sorry five metres ना, इसको हम लोग फोर्टी फाइव मीटर्स ले लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा आपका केस बी में, पसीना के कारण चलता ही नहीं मार के कभी कभी केस बी में, ठीक है। अब यहाँ पे जो चीज है वो समझिए, तो यहाँ पे हम लोग को वापस से v calculate करना, तो v square is equal to u square, u कितना फ्री फॉल ड्रॉप किया है simple zero, plus two into g कितना हुआ आपका, टेन ले रहे थे दोनों केसेस में, टेन ले लेते हैं, ठीक है। वैसे आप कम भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, जैसे कि हम बोले आपको नाइन पॉइंट सेवन ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इंटू कितना फोर्टी फाइव मीटर, फोर्टी फाइव, ठीक है। अब v square is equal to क्या आ गया आपका जीरो प्लस यहाँ आ गया आपका fourteen forty five to ninety nine hundred, ठीक है। V is equals to root under nine hundred, यानी कि कुछ आपका थर्टी मीटर पर सेकंड के स्पीड से वो ड्रॉप हो रहा है, जो मतलब कि ड्रॉप हो नहीं रहा आपका जो हाथ के जस्ट ऊपर, यानी कि अगर आप, आप ग्राउंड पे हाथ रखते हो तो इसके जो जस्ट ऊपर होगा, एकदम जस्ट इसे टकराने का पहले, ठीक है, आपके कैच करने का पहले इसका जस्ट जो उसका वेलोसिटी होगा उस टाइम पे वो आपका कितना थर्टी मीटर पर सेकंड होगा, ठीक है। तो अब यहाँ से अब जो है सिंपल हम लोग वापस से वही फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, F is equals to M V minus M U by zero, है ना, M V minus M U. अब वही सेम टाइम पे लेते हैं, मान लेते हैं एक सेकंड बाद हमारे हाथ पर ड्रॉप किया, ठीक है, तो टी हम लोग वन ले लेंगे। यू कितना कैच करिए जीरो हो जाएगा, वी कितना होगा थर्टी, अभी हम लोग डिराइव किए थे। एम कितना है भैया दोनों केस में टेन है हमारा, ten into zero ten into thirty, three hundred minus zero by one, यानी कि आ गया थ्री हंड्रेड न्यूटन। इस केस में आया था हंड्रेड न्यूटन, इस केस में आया थ्री हंड्रेड न्यूटन। तो यानी कि एक तरीके से आप बोल सकते हो कि जो हम लोग F is equals to M A निकाले थे फॉर्मूला डिराइव डेरिवेशन इसका, वो एक तरीके से सही है, बट gravitation केस में अगर उसको लेके जाए तो थोड़ा बहुत वो इधर उधर करता है, ठीक है। बट जो आपका स्टेटमेंट है, जो आपका एक्चुअल स्टेटमेंट है न्यूटन के सेकंड लॉ का, वही आपका रियल आंसर प्रोवाइड करेगा, ठीक है। ये चीज आप लोग को थोड़े दिमाग में रखने का पड़ती है, समझ रहे हो ना हम क्या बोले। अब अगर आप फिर आप जी तो दोनों केसेस में हम लोग टेन लिए थे, अब यहाँ पे अगर आप वहां उस टाइम we square के टाइम पे अगर आप उसको नाइन पॉइंट सेवन भी लेते हो तो थ्री हंड्रेड से कितना कुछ पॉइंट में थोड़ा सा कम ही आएगा, थोड़ा सा कम आएगा ना, जब उसको रूट वगैरह निकालेंगे थोड़ा सा नीचे आएगा, डाउन जाएगा। लेकिन कुछ आपके अप्रॉक्स में अगर आप ले लो, मान लो अप्रॉक्स में तो कम से कम तो टू हंड्रेड तो आएगा, इससे कम तो जाएगा नहीं। अगर कोई कैलकुलेट करके बताना एग्जैक्ट आंसर उसका, अगर आप नाइन पॉइंट सेवन लेते हो जी को, ठीक है, जो हम लोग वहां पे कितना लेते थे, टेन लिए थे, आप लोग नाइन पॉइंट सेवन लेकर बताना कि एग्जैक्ट आंसर कितना है, कमेंट में बताना, ठीक है, क्योंकि आप ज्यादा लंबा नहीं करने नहीं करेंगे, ठीक है। तो अभी आप लोग को बेसिक डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि ऐसा क्यों हुआ। अगर नहीं समझ में आया तो बताना, हम वापस से ट्राई करेंगे एक और नेक्स्ट इस चीज को समझाने का एक और अगले वीडियो पे। अगर आपको समझ में आ गया तो एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दियो, ठीक है। तो tata, bye bye, good night.